अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंती सब्सक्राइब कीजे और साथ में अल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे दोस्तों Compact SUV सेग्मेंट में एक नई धाकेदार एंट्री होने वाली है दोस्तों टोईटा अपनी एक Compact SUV लाँच करने वाली है टोईटा अरवन प्रूजर के नाम से जो की होगी दोस्तों मारती विटारा ब्रेजा का रिवेज वर्जन यहां मैं कबर करने वाला हूँ इसके प्राइस, लाँच डेट, फीचर्स, सिप्टी फीचर्स, इंजन स्पेसिफिकेशन, एबरिटिंग, शोब बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंत तक तो चले दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं टोहिटा बहुत जल्दी अपनी कॉम्पेक्ट SUV टोहिटा अर्बन क्रूजर को इंडियन मार्केट में लाँच करने वाली है दोस्तों जो कि मारुती सुजुकी की मोस्ट पॉपलर कॉम्पेक्ट एशुबी विटारा ब्रेजा का रिवेर्ज वर्जन होगा दोस्तों जो कि टोहिटा और सुजुकी की साजेदारी से आने वाली दूसरी कार होगी दोस्तों इससे पहले भी मारुती सुजुकी की मोस्ट पॉपलर और मोस्ट सेलिंग हैच बैक बलेनो को रिवेर्ज किया गया था टोहिटा गलेंजा के रूप में लेकिन अगर हम सेल्स भीगर की बात करें तो टोहिटा गलेंजा जादा नहीं भी की दोस्तों कमपरेटिवली मारुती सुजुकी बलेनो के टोहिटा गलेंजा को कमपनी ने उसी डिजाइन के साथ पेस किया जिस डिजाइन अलड़ी मारुती सुजुकी की बलेनो है दोस्त को बहुती कॉस्मेटिक बल्लाओं के साथ लॉंच कर रही है दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख पारे हो फ्रेंट प्रोफाइल बिल्कुल डिफरेंट है दोस्तों मारुती सुजू की विटारा ब्रेंजा से फ्रेंट प्रोफाइल में अगर हम हैटलाइम यूनिट की बा करें तो तोम इंसर्टेट प्यानो ब्लैक फिनिश में डिफरेंट डिजाइन में मिलने वाले है बीच में टोईटा का लोगो मिलने वाले है एरडेम के नीचे आपको मिलने वाले है दोस्तों बहुती डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन में इसको खास बना देते हैं और ड विटारा व्रेजा की तरह ही आपको इसमें चारों और मिलने वाले हैं, बॉडिक लैडिंग, वार्बियम आपको प्यानो ब्लैक्फनिस में, विद एलेडी टोन इंडिकेटर के शाथ, विज विल बी एलेक्रिकली एड्जस्टिबल एंड फोल्डेबल, उपर आपको विटा विटारा व्रेजा के, क्योंकि इसकी सीटिंग एरेजमेंट कुछ इस तरह होने वाली है, दोस्तों की बूट स्पेस इंक्रीज हो जाए, विटारा व्रेजा में आपको 328 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, वहीं एक्सपेक्ट की जा रही है, दोस्तों, टोईटा अर्बन अलॉइ वील मिलने वाले है, 16 इंच के, और विल साइज रहने वाला है, 21560R16, चले दोस्तों, बात करते हैं, रेर प्रोफाइल टोईटा अर्बन क्रूजर की, तो यहाँ पे आपको फ्रेंट प्रोफाइल की तरह ही काफी सारे कॉस्मेटिक बंदाव देखने को मिलेगा दोस्तों, इसमें LED टेल लैम आपको डिफरेंट डिजाइन में मिलने वाले हैं, नीचे स्किट प्लेट और यहाँ पे आपको बंपर भी रीडिजाइन में दिखने को मिलेगा, और नमबर प्लेट की ठीक ऊपर आपको रिवर्स पाकिंग कैमरा और बंपर पे आपको मिलने वाले हैं, height adjustable headrest, सभी seats पे और इसमें बहुत ही सांदर आपको मिलने वाले हैं, दोस्तों, dual tone dashboard, जैसे की विटारा ब्रेजा में single tone मिलता है दोस्तों, और silver inserts दी गए, टोईटा urban cruiser में मिलने वाले हैं, इससे भी बहतर interior layout, और इसके लावा मिलने वाले हैं, बहुत ही सांदर 3 spoke, tiltable, multifunction, leather wrapped, steering wheel, जिसके left side audio mounted control, right side cruise control की सुरिधा दी गई हो, और center console में आपको मिलने वाले हैं, बहुत ही बहतर 8 inch का touch screen input and main system, जो की support करने वाला है दोस्तों, apple car play, android auto, bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and USB को, सांथ में इसमें connected features भी दिये जा सकते हैं, automatic climate control भी इसमें आपको मिलने वाले हैं, दोस की तरह ही यहां पर cabin light आपको provide की जाएगी है, और sun glass holder और यहां पर electric sun roof मिलने की संभावना भादी कम है दोस्तों, और इसमें भी आपको front AC wind से ही काम चलाना पड़ेगा, और इसमें leg room, head room की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, armrest मिलने वाली है, two cup holder के साथ, और leg room की बात करे head room की बात करें, तो कोई भी यहां पर दिक्कत नहीं होने वाली है, दोस्तों, Toyota की इस upcoming compact SUV में अगर हम engine की बात करें, तो इसमें आपको मिलने वाली है, दोस्तों, BS6 compliant 1.5 liter 4 cylinder petrol engine, जो की 105 DSP की power 6000 rpm and 138 Nm का peak talk generate करनी वाली है, 4400 rpm, transmission की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 5-speed manual and 4-speed talk converter automatic transmission मिलने वाली है, जो की mild hybrid technology से less होगी दोस्तों, जहां तक safety features की बात करें तो आपको इसमें मिलने वाले हैं, dual airbag, ABS with EBD with brake assist, electronic stability program with hill hold assistance, reverse parking sensors, reverse parking camera, seatbelt reminder, driver side and co-passenger side, keyless entry and push start stop button, isopic child seat anchorage, engine immobilizer, tire pressure monitoring system, front impact beam, side impact beam, anti-theft device, speed alert system, जैसे premium safety features मिलने वाले हैं, जहां तक Toyota की इस compact SUV urban cruiser की expected launch date की बात करें तो before 2020 festive season launch होने वाली है, मारुती सुजू की वीटारा व्रेजा, टाटान एक्शोन, Hyundai Venue, महिंद्रा XUV3OO, Ford Eco Sport, Kia की upcoming compact SUV, Kia Sonnet and Renault की upcoming compact SUV, काईगर से होने वाली है, यह थी दोस्तों, latest update, Toyota की upcoming compact SUV, Toyota Cruiser के बारे में information आपको कैशी लिगी, नीचे comment section में जुरूर बताएगा दोस्तों, और एक like तो बनता है दोस्तों, चैनल को subscribe के बगर बिलकुल मच जएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना हुई, automobile sector से जुड़ी news, reviews, test drives, walk arounds, comparison, accessories आप से साजा करता है रहता हूँ, तो चैनले दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जैहें